हेलो नमस्कार, मैं योगेश आप सभी का Study Alert के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। तो आज हम यहां पे Bstc की counselling को लेकर बात करने वाले हैं। आप सभी को पता है पाँच अक्टूबर की डेट आ चुकी है और अभी तक आपकी जो Bstc की जो counselling प्रक्रिया वो स्टार्ट नहीं की गई है। पिछले छः सात दिन से पहले आपको पता है result डिक्लेयर कर दिया गया था। उसके बाद में देखो विभाग की तरफ से तो कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आई थी कि पाँच पाँच तारीख को counselling स्टार्ट करेंगे, लेकिन आपको बार बार वीडियोज़ में बताया जा रहा है कि पाँच तारीख को counselling स्टार्ट होगी। मैंने तो कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं देखी। हाँ, न्यूज़पेपर में न्यूज़ जरूर आई थी कि जो counselling है वो पाँच तारीख तक स्टार्ट हो जाएगी। तो आप सभी लगातार आज जैसे ही पाँच की तारीख आपकी पाँच डेट आई यानी पाँच तारीख आई तो आप सभी मुझे कमेंट करने लग गए, मैसेज करने लग गए कि counselling कब तक स्टार्ट होगी। तो counselling को लेकर मैं यहाँ पे आज बात करने वाला हूँ और साथ ही मैं बात करूँगा कि आपकी जो Bstc की जो फर्स्ट कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट है वो कब तक निकाली जाएगी और कट ऑफ यानी कितने नंबर तक वालों को कॉलेज मिल सकती है, ये सारे डाउट इस वीडियो में देख लेंगे। ठीक है, कट ऑफ को लेकर भी चर्चा कर लेंगे। वीडियो को कंप्लीट देखना और चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को एक बार आप सब्सक्राइब अत्यावश्यक कर देना। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि ये चैनल आपको Bstc से रिलेटेड जो भी अपडेट होती है एकदम अच्छे से प्रोवाइड करवाता है, एडमिट कार्ड से लेकर कॉलेज अलॉटमेंट तक। तो सब्सक्राइब अत्यावश्यक कर देना। उसके बाद में देखो आप सभी की सबसे ज़्यादा कमेंट क्या आ रही थी कि आपने अभी तक कॉलेज लिस्ट प्रोवाइड नहीं करवाई है। तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, जैसे ही counselling स्टार्ट होगी तो ऑफिशियल वेबसाइट पर कॉलेज लिस्ट अपलोड की जाएगी। वो अपलोड होने के बाद में मैं आपको प्रोवाइड करूँगा क्योंकि अभी पता नहीं कि टोटल कितनी कॉलेज आएंगी। मेरे पास तीन सौ स्वतंत्र की तो लिस्ट है, लेकिन अब क्या पता चार पांच कॉलेज और भी ऐड हो जाए। ठीक है, तो उनकी भी जो लिस्ट है वो प्रोवाइड करवानी है। तो जैसे ही counselling स्टार्ट होगी तो मैं अपने आप आपको जो कॉलेज लिस्ट है वो प्रोवाइड करवा दूंगा। अभी भी आपने ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो नब्बे चौबीस इकतीस अड़तालीस अट्ठावन, ठीक है, इन पर आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर देना। BST स्टूडेंट के नाम से मैं आपको ग्रुप के अंदर जोड़ दूंगा nine zero two four three one four eight five eight पे। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि सर जी counselling कब तक स्टार्ट होगी। देखो आपको पता है न्यूज़ भी आई थी अखबार में कि जो counselling है वो पाँच तारीख स्टार्ट होगी। इस बार विभाग ने खुद ने बोला है कि सेशन हम जल्दी स्टार्ट करेंगे, नवंबर के अंदर, नवंबर के फर्स्ट वीक तक क्लास स्टार्ट कर देंगे। तो counselling है वो आपकी कभी भी अब स्टार्ट हो सकती है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान क्या रखनी है। अब counselling है वो कभी भी स्टार्ट हो सकती है। आज भी आपको नोटिस देखने को मिल सकता है, कल भी नोटिस देखने को मिल सकता है और परसों भी देखने को मिल सकता है। अगर मैं मेन तौर पर बात करूँ तो आपको अगले एक दो दिन में, ठीक है, मेरी बात ध्यान से सुन लो, अगले एक दो दिन में आपको counselling का शेड्यूल है वो यहाँ पे अपलोड कर दिया जाएगा। एक बात ध्यान रखना जी, जैसे कि आज आपका नोटिस अपलोड होता है साइट पे, कब होता है, आज अपलोड होता है तो वो नोटिस आपको कल शो करेगा। ठीक है, वो आपको छः तारीख को करेगा। अगर छः को अपलोड होता है तो वो सात को करेगा। ठीक है, सात को अपलोड होता है तो आठ को करेगा। ऐसे एक दिन आपको पता है यहाँ पे समय लग जाता है नोटिस को आपके शो करने में। उसके बाद में बात कर लेते हैं हम यहाँ पे फर्स्ट लिस्ट कब तक आ सकती है। देखो counselling आपको पता है जैसे ही आपकी दस तारीख से पहले counselling स्टार्ट होगी तो ऑलमोस्ट मैं आपको बता दूं तो बीस से पच्चीस तक तो आपकी आराम से counselling चलेगी। तो पहले आपकी फीस भरवाई जाएगी, उसके बाद आपकी जो ये कॉलेज चॉइस है ये करवाई जाएगी, यानी पंद्रह से बीस दिन इसमें आपके लग जाएंगे। और पंद्रह से बीस दिन लगने के बाद आपको एक पाँच से सात दिन का मौका वापस दिया जाएगा, यानी counselling की डेट बढ़ाई जाएगी एक बार और, ठीक है, एक बार और बढ़ाई जाएगी। बढ़ा तो दो बार ही दे, लेकिन एक बार तो आप मान के समझो एक बार तो आपकी डेट बढ़ाई जाएगी, तो पाँच से सात दिन वो आपके वहाँ पे बढ़ जाएंगे। यानी अगर हम बात करें तो अक्टूबर का पूरा महीना आपका counselling के अंदर जाएगा, ठीक है। अभी से बात नोट कर लो, अक्टूबर का पूरा मंथ है ना आपका, ठीक है, अक्टूबर के जितने भी दिन है ये पूरे के पूरे counselling के अंदर जाने वाले हैं। उसके बाद में अब डाउट कर लेते हैं कि जो आपकी लिस्ट है वो कब तक आ सकती है। देखो counselling होने के जस्ट हाथों हाथ लिस्ट आती नहीं है, ठीक है, जस्ट हाथों हाथ कभी भी लिस्ट नहीं आती कि counselling मान लो तीस तारीख हो गई, एक तारीख को लिस्ट आ गई, ऐसा कभी भी संभव नहीं है। तो लिस्ट कब आएगी, तो लिस्ट आप देख लो, यहाँ पे मैं आपको एक डेट बता रहा हूँ, लगभग ऑलमोस्ट उसी के समथिंग आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगी। देखो आपको पता है नवंबर के अंदर लिस्ट आने वाली, ये तो कन्फर्म बात है, अगर शेड्यूल सही हिसाब से चलता है ना तो, तो नवंबर के अंदर आ जाएगी। ऐसा अगर शेड्यूल किसी भी किसी भी हिसाब से नहीं चलता है तो फिर तो आप मानो कि BSTC का जो काम है वो सारा डिले ही होता है, हर काम लेट होता है, तो फिर तो लिस्ट दिसंबर जनवरी तक भी चली जाए। लेकिन शेड्यूल के हिसाब से काम होता है तो मैं आपको डेट बता रहा हूँ नवंबर के अंदर, ठीक है, नवंबर के अंदर आप मान के समझो सेकेंड वीक में, ठीक है, सेकेंड वीक में आपको जो लिस्ट है वो देखने को मिल जाएगी। नवंबर के सेकेंड वीक में आपको लिस्ट देखने को मिल जाएगी। मैं आपको डेट बता रहा हूँ, उसकी डेट के समथिंग आपको मेरे अकॉर्डिंग जो लिस्ट है वो मिल जाएगी सात से लेकर पंद्रह के बीच, ठीक है, सात नवंबर से लेकर पंद्रह नवंबर के बीच आपको फर्स्ट कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट है वो देखने को मिल जाएगी। अब काफ़ी सारे बोल रहे हैं ना कि पंद्रह अक्टूबर को लिस्ट आ जाएगी, बीस अक्टूबर को लिस्ट, अरे किसी भी हालत में लिस्ट नहीं आएगी इतनी जल्दी, क्योंकि अभी तो counselling भी स्टार्ट नहीं हुई, अक्टूबर का पूरा महीना counselling के अंदर जाएगा, ठीक है। मैं आज आपको बोल रहा हूँ ये बात, क्योंकि हम जो भी अपडेट देते हैं एकदम सटीक और सही देते हैं आपको। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ आपकी कट ऑफ को लेकर, ठीक है, कि कट ऑफ है वो कितनी जा सकती है, कितने नंबर वालों को counselling करवानी है। देखो counselling तो मैंने बोल दिया, जो भी 300 प्लस है वो counselling करवा लेना, क्योंकि मैंने एक यहाँ पे कम्युनिटी में पोस्ट डाली थी, उसमें लगभग 10 से पंद्रह हज़ार विद्यार्थियों ने यहाँ पे अपने जो मत है वो दिए। उसमें से देखो लगभग मैं आपको ऑलमोस्ट बताऊं तो सत्तर परसेंट विद्यार्थी तीन सौ से प्लस ही है, ठीक है, तीन सौ से प्लस ही है, तो उन्हीं को counselling करवानी है। और जो तीन सौ से नीचे है ना वो तो counselling मत करवाना भाई, क्योंकि आपको पता है पीटीटी का जो BSTC का रिफंड है ये भी बहुत लेट होता है, दो हज़ार बाईस का अभी तक रिफंड नहीं आया है। तो ढाई सौ वाले, ढाई सौ वाली, दो सौ सत्तर वाली वो तो counselling किसी भी हाल में मत करवाना, लेकिन तीन सौ से वो है ना वो एक बार counselling में भाग जरूर ले लेना। अगर मैं आपको संख्या बताऊं तो तीन सौ से लेकर साढ़े तीन सौ के समथिंग उनचालीस परसेंट विद्यार्थियों की संख्या है, ठीक है, उनचालीस से चालीस परसेंट विद्यार्थी है, तो इनकी रेंज में भी कॉलेज आपको पता है मिल जाएगी आराम से, ठीक है, तीन सौ से साढ़े तीन सौ के बीच में भी कॉलेज ऑलमोस्ट मिल सकती है। और उसकी अगर ऊपर बात करें साढ़े तीन सौ से लेकर हम बात करें यहाँ पे चार सौ के समथिंग में, तो यहाँ पे भी आपको बीस परसेंट विद्यार्थी देखने को मिलेंगे। और चार सौ प्लस तो आपको पता है ओनली दस परसेंट विद्यार्थी है, तो सत्तर परसेंट मैंने बोला था, सत्तर परसेंट आपके विद्यार्थी ऊपर है, और तीन सौ से नीचे वो आपके कितने हैं, वो आपके तीस परसेंट है, ठीक है, ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। तो इस हिसाब से आपकी तीन सौ प्लस नंबर है ना, तो एक बार आप counselling करवा लेना। और counselling कैसे करवानी है, कॉलेज कैसे बढ़नी है, एकदम अपडेट से मैंने आपको वीडियो बनाया है, ठीक है, वीडियो एकदम सारे के सारे आपको देखने को मिलेंगे। एक तो मैंने ये वीडियो बना दिया कि आपको कॉलेज कैसे बढ़नी है, वो आपको अलग से वीडियो प्रोवाइड करवा दिया है। उसके बाद कॉलेज लिस्ट है, उसका भी एक अलग से वीडियो मैंने प्रोवाइड करवा दिया कि आपके ज़िले में कौन सी कॉलेज है, कितनी कॉलेज कहाँ पर है, एकदम अच्छे से सारे वीडियो मैंने आपको प्रोवाइड करवाए हैं। तो वो वीडियो एक बार counselling करवाने से पहले जरूर देखना, और जैसे ही counselling स्टार्ट होती है ना उससे पहले मैं आपको एक दो वीडियो और प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। दिक्कत कहीं पर भी नहीं, आपको सारी एकदम अच्छे से समझाऊंगा। उसके बाद में कॉलेज लिस्ट को लेकर आपका डाउट है तो जैसे ही देखो counselling स्टार्ट होती है तो मैं आपको लिस्ट प्रोवाइड करवा दूंगा। हाँ, मेरी पूरी यहाँ पे कोशिश है कि मैं आपको लिस्ट है वो counselling से पहले प्रोवाइड करूँ। तो एक बार आप मुझे मैसेज कर देना nine zero two four three one four eight five eight पे, ठीक है। BST स्टूडेंट के नाम से मैं मैसेज कर देना, मैं आपको ग्रुप के अंदर यहाँ पे काउंट कर दूंगा और आप फिर मैसेज कर देना। उसके बाद में देखो एक डाउट आपका और भी रहता है कि कट ऑफ सर जी कितने नंबर तक कॉलेज मिल जाएगी, counselling तो 300 प्लस वाले करवा लेंगे। देखो कॉलेज है वो, देखो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, ऑलमोस्ट मगर आपको बताऊँ तो साढ़े तीन सौ प्लस है ना, उनको राजस्थान में कॉलेज मिलने के फुल चांस है, ठीक है। अब आप ये मत बोलना कि साढ़े तीन सौ से नीचे उनको कॉलेज नहीं मिलेगी क्या। मान लो आपकी एक कॉलेज है, ठीक है, कौन सी कॉलेज है, बाड़मेर की कॉलेज है यहाँ पे एक, लेकिन उदाहरण के लिए एक अलग सा उदाहरण मैं आपको देता हूँ, ठीक है। बाड़मेर की कॉलेज है, यहाँ पे देखो पचास सीटें, उनमें से देख लो सबको क्या हो गया, साढ़े तीन सौ प्लस वालों को कॉलेज मिल गई, ठीक है, साढ़े तीन सौ प्लस वालों को कॉलेज मिल गई, ऑलमोस्ट पचास सीट थी, उन पचास में साढ़े तीन सौ प्लस वाले हो गए। अब उनमें से दस बारह विद्यार्थी ऐसे थे वो एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं, ठीक है, क्या करना नहीं चाहते हैं, एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं। तो ऐसी कंडीशन में वहाँ पे दस से बारह सीट खाली हो जाती है, दस से बारह सीट खाली हो गई ना, फिर क्या करते हैं कि वो दस से बारह सीट है ना, वो साढ़े तीन सौ से नीचे है ना, जो तीन सौ चालीस है, तीन सौ तीस है, तीन सौ बीस है, तीन सौ दस है, उनको मिल जाएगी। तो इस हिसाब से आपको क्या करना है, counselling अत्यावश्यक करवानी है, तीन सौ से ऊपर counselling है ना वो आपको जरूर करनी है। अब देखो counselling को लेकर ये डाउट मत रखना, एक विद्यार्थी मेरे पास मैसेज कर रहा था जैसे कि सर जी यहाँ पे यूट्यूब है मैं तीन सौ नब्बे जो है वो ओबीसी की कट ऑफ बताई जा रही है, तीन सौ नब्बे ओबीसी कट ऑफ बताई जा रही है, तो मेरे नंबर बन रहे हैं तीन सौ सत्तर, मैं counselling नहीं करवाऊँ क्या? अरे counselling आपको करवानी है, ठीक है। साढ़े तीन सौ प्लस वाले तो किसी भी हाल में मत रहना, साढ़े तीन सौ प्लस वाले तो किसी भी हाल में counselling से वंचित मत रहना, फिर आपको पछताना पड़ेगा। और वंचित तो तीन सौ प्लस वाले भी मत रहना, तीन सौ से प्लस जितने भी विद्यार्थी वो सारे के सारे counselling करवा लेना। और आपके कितने नंबर बन रहे हैं वो आप मुझे एक बार ज़रूर बताना। और मैंने आपको डॉक्यूमेंट है उनका भी एक counselling का अलग से वीडियो दे दिया है, डॉक्यूमेंट देख लो, आपको मूल निवास, जाति प्रमाण पत्र और टेंथ ट्वेल्थ इन सभी की मार्कशीट चाहिए कि आय प्रमाण पत्र चाहिए, ठीक है। कास्ट सर्टिफिकेट एक साल से पुराना नहीं चलेगा भाई, वो आप बनवा लेना। और बैंक की डायरी है ना, अगर आपका खाता बैंक में है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो बैंक में आप खाता खुलवा लेना, क्योंकि आपको कॉलेज नहीं मिलेगी तो जो रिफंड है वो आपका इसी में किया जाएगा, तो वो भी आपको यहाँ पे बताना है भाई। तो वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना। चैनल पर पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जल्दी आपकी counselling प्रक्रिया स्टार्ट की जाएगी। धन्यवाद।